नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में चौदह दिनों में दूसरे देशों से लौटने वाले सभी लोगों की कोरोना जांच। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन को लेकर राज्य सरकार भी अलर्ट हो गई है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सभी उपायुक्तों को अलर्ट जारी करते हुए पिछले चौदह दिनों में दक्षिणी अफ्रीका सहित बारह अत्यधिक जोखिम वाले देशों से लौटने वाले सभी लोगों की पहचान कर कोरोना के जाँच की आदेश दिए हैं। बता दें, बाकायदा ऐसे लोगों के नाम और मोबाइल नंबर भी सभी उपायुक्तों को भेजे गए हैं। उन्होंने सभी उपायुक्तों को सर्विस लाइन बढ़ाने को भी कहा है। बता दें, अपर मुख्य सचिव ने केंद्र के निर्देश का हवाला देते हुए बारह अत्यधिक जोखिम वाले देशों से आने वाले सभी लोगों की एयरपोर्ट पर आरटीपीसीआर जांच करने को कहा है। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि अगले तीन दिनों तक न्यूनतम तापमान 11 डिग्री के आसपास स्थिर रहेगा। सुबह और शाम कनकनी रहेगी। हालांकि दिन में आसमान साफ रहेगा, खिली हुई धूप रहेगी। वहीं 2 दिसंबर से 4 दिसंबर तक बादल छाने और बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार बारिश खत्म होने के बाद फिर से ठंड बढ़ेगी, तापमान में तेजी से कमी आएगी। वहीं पहाड़ों पर होने वाली बर्फबारी का भी असर देखने को मिलेगा। ओमिक्रोन से बढ़ी चिंता, स्वास्थ्य मंत्री ने दिया आदेश। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रोन को लेकर झारखंड सरकार की चिंता बढ़ गई है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कोरोना टीकाकरण अभियान में तेजी लाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना रिकवरी दर भी राज्य में निन्यानवे प्रतिशत के करीब है, लेकिन अब भी हमें सतर्कता बरतने की जरूरत है। त्योहारों को लेकर टीकाकरण अभियान की रफ्तार में थोड़ी कमी आई थी, लेकिन अब तेजी से टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। झारखंड में बिना खतियान के भी बन सकेगा जाति प्रमाण पत्र। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने जाति प्रमाण पत्र जारी करने में आ रही परेशानियों को दूर करने का निर्देश दिया है। उन्होंने सभी जिलों के उपायुक्तों से जाति प्रमाण पत्र के लंबित व निष्पादित मामलों की जानकारी मांगी है। उन्होंने कहा है कि राज्य में बिना खतियान के स्थानीय जांच के आधार पर भी जाति प्रमाण पत्र बनाना जाना चाहिए। अंचल कार्यालय से बनाए गए जाति प्रमाण पत्र के आधार पर अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन करेंगे। उस आवेदन के आधार पर अनुमंडलाधिकारी कार्यालय से जाति प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। ग्रामीण इलाकों की सरकारी भूमि से नहीं हटेंगे गरीब, सीएम हेमंत। झारखंड के ग्रामीण इलाकों के गरीबों को अतिक्रमित सरकारी जमीन से हटाने के बजाय उनके नाम से ही जमीन की बंदोबस्ती कर दी जाएगी। गरीबों के नाम से तीन डिसमिल जमीन बंदोबस्त कर उसमें प्रधानमंत्री आवास बनाए जाएंगे। फिलहाल इसका लाभ प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए चयनित लाभुकों को मिलेगा।
बता दें, राज्य में 2070 ऐसे मामले पाए गए जिसमें लोग सरकारी भूमि पर रह रहे हैं। इसमें से 903 लोगों का चयन प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए हो चुका है। लोहरदगा के बंधन उरांव को मिला किसान सम्मान। लोहरदगा के किसान बंधना उरांव लॉट जीनोम कंजर्वेशन किसान सम्मान से नई दिल्ली में सम्मानित हुए हैं। जिले में आने के बाद डीसी दिलीप कुमार टोप्पो ने उन्हें जिले की ओर से सम्मानित करते हुए उन्हें बधाई दी। साथ ही उन्हें खेती में और उन्नति करने की सलाह भी दी है। बता दें, जिले के द्वारा हर संभव कृषि कार्यों को उत्कृष्ट बनाने के लिए उन्हें मदद किया जाएगा। बता दें कि किसान बंधना उरांव को पारंपरिक खेती के बीजों को संरक्षित करने के कारण नई दिल्ली में सम्मानित किया गया है। प्रदेश के 730 शिक्षक बनाएंगे विद्यालय को आदर्श और उत्कृष्ट। प्रदेश में स्कूली शिक्षा को सुदृढ़ बनाने की कवायद तेज हो चुकी है। बता दें, स्कूल लीडरशिप प्रोग्राम को शुरू कर प्रखंड स्तर के 325 आदर्श विद्यालय और 80 उत्कृष्ट विद्यालयों समेत कुल 730 स्कूलों का चयन कर वहां के एक हेडमास्टर और एक एक वरीय शिक्षकों को ट्रेनिंग दी जा रही है, ताकि पठन पाठन व्यवस्था को और बेहतर तरीके से संवारा जा सके। शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने बाकायदा दिशा निर्देश जारी करते हुए चरणबद्ध तरीके से इस ट्रेनिंग सेशन को पूरा करने का पत्र जारी किया है। आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत मामलों का हो रहा त्वरित निष्पादन। आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के दौरान जिले को मिले आवेदन के निष्पादन में रांची जिला पूरे प्रदेश में अव्वल है। बता दें, अब तक चौहत्तर प्रतिशत आवेदन को रांची जिला द्वारा निष्पादित किया जा चुका है। रांची जिला को ग्यारह दिनों में विभिन्न प्रखंडों से अंठावन हज़ार छः सौ नवासी आवेदन लोगों से मिले थे। इसमें से तैंतालीस हज़ार सात सौ बहत्तर आवेदन को निष्पादन किया जा चुका है। सिर्फ 250 आवेदन को अयोग्य मानते हुए निरस्त किया गया है, जबकि झारखंड राज्य का औसतन निष्पादन आंकड़ा छियालीस प्रतिशत ही है। गुमला में नक्सली सुकरा उरांव की हत्या के बाद जेजेएमपी में टूट। गुमला में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन जेजेएमपी दो फाड़ में हो गया है। बता दें, नक्सली संगठन जेजेएमपी के साथ उग्रवादी अपने ही संगठन से बगावत कर दूसरा उग्रवादी संगठन बना लिए हैं। नया बने उग्रवादी संगठन का नाम झारखंड जनसंग्राम सेनानी रखा गया है। इसके सुप्रीमो दिवाकर व अमर हैं। बता दें, जेजेएमपी के पूर्व कमांडर दिवाकर व अमर सहित सात उग्रवादियों ने मिलकर जेजेएमपी के प्लाटून कमांडर सुकरा उरांव की हत्या कर दूसरा संगठन बनाया है। फिलहाल जे जे एस एस में सत्रह हथियारबंद उग्रवादी हैं।
झारखंड में कोरोना के 20 नए मरीज मिले हैं, जबकि 20 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या संतानवे है। भारत में सतासी सौ चौहत्तर नए केस मिले हैं, जबकि चौरानवे सौ इक्यासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख छः हज़ार सत्ताईस है। सीएम हेमंत की चचेरी बहन की 30 को है शादी। मुख्यमंत्री Hemant Soren की चचेरी बहन आशा कुमारी की शादी मंगलवार 30 नवंबर को पैतृक आवास रामगढ़ जिला अंतर्गत गोला प्रखंड के नेमरा में होगी। बता दें, इसको लेकर सोमवार को मेहंदी की रस्म पूरी हो गई। दुल्हन के हाथों में आकर्षक तरीके से मेहंदी रचाया गया, जिसमें सीएम की पत्नी कल्पना सोरेन, मां रूपी सोरेन सहित घर के परिजन एवं रिश्तेदार शामिल हुए। वहीं वधु पक्ष के परिजन, रिश्तेदार व गांव के लोग वर पक्ष के घर बोकारो जिला के कसमार प्रखंड अंतर्गत झोपड़ो गांव तिलक कार्यक्रम का रस्म अदा करने के लिए रवाना हो गए। लातेहार पहुंचे सीएम हेमंत, बोले गांव से ही राज्य होगा मजबूत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि हमारे गांव मजबूत होंगे तो राज्य मजबूत होगा। गांवों को मजबूती प्रदान के लिए राज्य सरकार आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चला रही है। उन्होंने कहा कि यह कार्यक्रम आगामी 29 दिसंबर तक पूरे राज्य में चलाया जाएगा। श्री सोरेन सोमवार को लातेहार जिला अंतर्गत सदर प्रखंड के तरवाडीह पंचायत के कोने गांव में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। इस मौके पर स्वतंत्रता सेनानी नीलांबर पीताम्बर के वंशज समेत अन्य लाभुकों को विभिन्न योजनाओं से लाभान्वित किया। इससे पहले श्री सोरेन ने कोने ग्राम में स्थापित नीलांबर पीताम्बर की प्रतिमा पर माल्यार्पण भी किया। माओवादी प्रशांत बोस को रिमांड पर लेगी एनआईए। भाकपा माओवादी के ईआरबी के सचिव प्रशांत बोस को एनआईए रिमांड पर लेगी। अब रांची जेल में बंद प्रशांत बोस को फरारी के दौरान पूर्व मंत्री व तमाड़ विधायक रहे रमेश सिंह मुंडा की हत्या में चार्जशीट दायर किया गया था। इस मामले में साजिश के पहलुओं पर एनआईसी अब प्रशांत बोस से पूछताछ करेगी। वर्तमान में रमेश सिंह मुंडा हत्याकांड में राज्य सरकार के ही पूर्व मंत्री राजा पीटर बतौर मास्टरमाइंड जेल में बंद हैं। हत्याकांड को माओवादियों के तकनीकी जोनल कमांडर कुंदन पाहन ने अपने दस्ते के साथ अंजाम दिया था। एक दिसंबर से दोबारा बदलेगी विमानों की समय सारणी। आगामी एक दिसंबर से बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से उड़ान भरने वाले व आने वाले विमानों की समय सारणी में दोबारा बदलाव होगा। इसको लेकर एयरपोर्ट प्रबंधन ने संकेत दे दिए हैं। यह बदलाव एक ही समय में कई शहरों के विमानों की उड़ान व आगमन होने के कारण होगा, जिस कारण विमानों के परिचालन, ठहराव सहित अन्य तकनीकी समस्याएं एयरपोर्ट प्रबंधन को उठानी पड़ रही है।
कश्मीरी युवकों से मारपीट के आरोपियों को पुलिस ने छोड़ा। डोरंडा पुलिस ने कश्मीरी युवकों के साथ मारपीट करने के मामले में पकड़े गए तीनों आरोपी को समझौता के बाद सोमवार को रिहा कर दिया है। इससे पहले डोरंडा थाने में दोनों पक्ष के लोगों की एक बैठक हुई, जिसमें घटना की निंदा की गई। कहा गया कि कश्मीरी मेहमान हैं और रांची में व्यापार करने के लिए आते हैं, इसलिए सभी का कर्तव्य है कि उन्हें सुरक्षा दे। पुलिस से भी आग्रह किया गया कि वे कश्मीरियों को सुरक्षा प्रदान करें। दोनों पक्ष के बीच हुए समझौता के बाद पकड़े गए दीपक झा, तरुण कुमार और अरविंद को पुलिस ने बॉन्ड भरवाकर छोड़ दिया। बोकारो कोयला खदान में फंसे चार मजदूर खुद सुरंग बनाकर बाहर निकले। बोकारो के बंद पड़ी पर्वतपुर खदान में अवैध कोयला खनन के दौरान फंसे सभी चार मजदूर रविवार देर रात स्वयं सुरंग बनाकर बाहर निकल गए। वे सभी तीन दिन से खदान में फंसे थे। बता दें, तीन दिन से जिला प्रशासन और एनडीआरएफ की टीम खदान में फंसे मजदूरों को निकालने में जुटी थी। रविवार को घटनास्थल का मुआयना करने के बाद एनडीआरएफ की टीम सोमवार को बीसीसीएल की मशीनों के माध्यम से खदान में सर्च ऑपरेशन चलाने वाली थी। इसी बीच देर रात सभी मजदूर लक्ष्मण रजवार, आनिद सिंह, रावण रजवार और भरत सिंह दूसरे हिस्से से सुरंग बनाकर निकल गए। जमशेदपुर में डबल डेकर फ्लाईओवर निर्माण को लेकर सर्वे शुरू। झारखंड के लिए बड़ी खुशखबरी है। बता दें, जाम से निजात पाने के लिए जमशेदपुर के एनएच तैंतीस पर डबल डेकर फ्लाईओवर निर्माण को लेकर सर्वे शुरू हो गया है। जयपुर की एजेंसी ने जमीन का सर्वे शुरू किया। बता दें, एजेंसी जमशेदपुर के डिमना परडी के बीच बनने वाले फ्लाईओवर के आधारभूत संरचना का नक्शा, डिजाइन व डीपीआर तैयार करेगी। गुमला के कुटवा के दो घरों में उग्रवादी हमला। चैनपुर प्रखंड की पीपी बामदा पंचायत में कुटवा गांव है। बता दें, गुमला से इस गांव की दूरी करीब 90 किलोमीटर है। इस गांव में नक्सलियों के आने जाने के कारण ही प्रशासनिक अधिकारी गांव में नहीं आते जाते। इधर जेजेएमपी के उग्रवादियों द्वारा कुटवा गांव के दो घरों में हमला करने के बाद ग्रामीण दहशत में जी रहे हैं। बता दें, डर इस कदर की है कि ग्रामीण किसी अनजान को देखकर घर में दुबक जाते हैं या फिर देखते ही तेजी से भागने लगते हैं। नया वेरिएंट बेहद खतरनाक। मंत्री झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि कोरोना की दूसरी वेव को हमने देखा है और उसके प्रभाव से हम वाकिफ हैं, इसलिए यह जरूरी है कि इस नई वेव को समय से पहले ही रोक दिया जाए। दूसरे वेव में डेल्टा समेत चार वेरिएंट ने तबाही मचाई थी। नया वेरिएंट बेहद खतरनाक है। इस बार कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को देश में आने से रोकना होगा।
मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि जिन देशों में नए वेरिएंट पाए गए हैं उन देशों से उड़ान पर रोक लगानी चाहिए। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अनुरोध किया है कि कोरोना के नए वेरिएंट को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर रोक लगाई जाए। रांची में महिलाओं के लिए बनेंगे पिंक टॉयलेट। राजधानी रांची में महिलाओं के लिए पिंक टॉयलेट बनेंगे। बता दें, रांची नगर निगम ने महिलाओं के ऑटोमेटिक पिंक टॉयलेट के निर्माण का खाका तैयार कर लिया है। इन पिंक टॉयलेट में महिलाओं की सुविधा के लिए चेंजिंग रूम और फिटिंग रूम भी बनाए जाएंगे। इनमें automatic flush, automatic water tap के अलावा सेंसर लाइट भी लगाई जाएगी। बता दें, डोर में सेंसर होगा जो महिलाओं के सामने आने पर खुलेगा। इससे महिलाएं पिंक टॉयलेट में महफूज रहेंगी। एक टॉयलेट पर लगभग आठ लाख रुपए खर्च होने का आकलन है। सरकारी स्कूलों की अवधि बढ़ाने का विरोध। राज्य के स्कूलों के लिए बढ़ाई गई अवधि को वापस लेने, शिक्षकों के लिए सुनिश्चित वृद्धि, उन्नयन योजना लागू करने एवं अर्जित अवकाश की विसंगतियों आदि को लेकर राज्य के विभिन्न शिक्षक संघों ने समन्वय समिति का गठन किया है। इस बाबत रविवार को प्राथमिक, माध्यमिक, उच्चतर माध्यमिक और पारा शिक्षक संघ के प्रतिनिधियों की ऑनलाइन संयुक्त मीटिंग हुई। आठ शिक्षक संगठनों की बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि ऑल झारखंड शिक्षक समन्वय समिति के संयुक्त बैनर तले संशोधित विद्यालय समय सारणी को वापस लेने और प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक शिक्षकों के लिए सुनिश्चित वृद्धि उन्नयन योजना लागू करने तथा अर्जित अवकाश की विसंगतियों को दूर करने की मांग के लिए संगठित प्रयास किया जाएगा। सखी मंडल की दीदियों को मिला पंद्रह लाख का ऑर्डर। नई दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर में झारखंड की सखी मंडलों द्वारा निर्मित उत्पादों की धूम रही। वहीं आदिवासी पारंपरिक ज्वेलरी ब्रांड आदिवा भी आकर्षक के केंद्र रहे। बता दें, ट्रेड फेयर के दौरान करीब छः लाख रुपए के पलाश के उत्पादों की बिक्री भी हुई। वहीं पलाश उत्पादों की गुणवत्ता को देखते हुए पंद्रह लाख रुपए के सप्लाई का ऑर्डर भी सखी मंडल की दीदियों को मिला है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.